हलो गैस मैं सूरज आज आज आपके लिए नई वीडियो के साथ आया हैं दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा जो कोशन आपका रहेगा उसका आंसर देखी जैसे कि हमने थंबलेन में देखी चुके होंगे कोशन को कि नुकलिक एसिड किसे कहते हैं और सरचना का वरण कीजि और अंदर तक कवर करेंगे और मैं आज आपको बताऊंगा बिलकुल ट्रिक से क्योंकि आज के बाद कभी ये कोशन यदि आपके एक्जाम में या कभी लाइफ में कोई बंदा भी पूछ लेता है क्योंकि ये है जिलो जी से रिलेटिट कोशन हमारी वाड़ी से तो यहां आपको बनना पड़ेगा लास्ट वीडियो माने रही है एक अच्छी दख जाए थोड़ीची वीडियो ना तो एक बाद लाइक करके और तुरंत वैल के एकों को दमा देना ठीक है और शेश्क्राइब ज़रू कर लेना पहली बाद चनल के आए देखिए यहां ब वो कह रहा है जो नीकलिक अमल है वो पैंटो सरकरा नाइटोजनी छारक फासफेट समू की बनी अनेक इकाई मतलब यूनिट का बहुलक होता है समझ मा रहा है मतलब की आप पैंटो सरकरा जो नाइटोजनी छारक होता है वो पैंटो सरकरा नाइटोजनी छारक फासफेट की समुका एकायो कवाना भूलक होता है आप देखिए जो nucleic acid होता है nucleic acid को दो भागों बाढ़ सकते हैं कौन-कौन से भागों में फढला DNA और दूसरा RNA कौन-कौन से दो DNA और RNA क्वण से होते हैं nucleic acid अब यहां देखिए बोल रहा है कि deoxy DNA को क्या कहते है deoxyribon यहां बोल रहा है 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 यहां बोल रहा कितने बेश होते हैं शारी बात करेंगे तो यहां चलते हैं DNA एक पिरकार का क्या होता है निकलोटाइट का बहुलक होता है किसका होता है निकलोटाइट का बहुलक होता है अब कह रहा है निकलोटाइट का बहुलक होता है जिसमें क्या होता है निकलोटाइट का बहुलक होता ह होंगे उसमें उसके बाद में दो पिरकार के बेच्छारक पाए जाते हैं बेच्छ पाए जाते हैं बेच्छ होते हैं दो पाए जाते कुछ भी लग सकते हैं कौन-कौन से एक होता है perimedrine ठीक है एक होता है perimedrine और दूसरा के होता है pyurene ठीक है perimedrine और प्युरीन ठीक है और प्यूरीन, प्यूरीन कौन कौन से होते हैं, देखिए, जो प्यूरीन होते हैं, वो हमके एडमीन, देखिए, एडनीन और ग्लाइनीन होते हैं, तता तो पैरिमीडीन होते हैं, पैरिमीडीन जिसे कहते हैं, वो होता है, साइटोसीन और थाइमीन होता है, समझा रहा है, औ इंदर कौन-कौन से चारग होते हैं चारग को सूथ के अटी सीजी एटी सीजी मतलब की एडिनीन थाइमीन साइटोसीन और ग्राइनीन होता है उसके बात करते है यह की स्येस्षे से यहीं आना। जो ऊता हई आपको पता है रहा होता है होता है है होता है कि इस एक सब्सक्राव को रहा होता है वाटसन और कुरिक ने देखिए वाटसन और क्रिक नावके दो बैगिया निक थे आपको पता होगा उन्होंने 1953 में डिये ने का दो एक उन्डी मोडल दार मॉडल मतलब की डेवल हैक्सल मॉडल प्रुस्टित किया था समझ में रहा है और कहा रहा है कि दोहरे कुंडली में ड समांतर होंगी ना अब देखे दोनों ने चांट होंगे उनकेजों बन रहा है तो यह क्या होता है कॉंसे कहलाते है तो यहां डरिक रियर करेंगे बिल्क है एक पॉइंट को, bond बनते हैं, इसे जुड़े होते हैं, तो कहरा है कि एडिनीन होता है, वो दो hydrogen bond द्वारा जुड़े होता है, देखिए एडिमी, जो एडिनीन होता है, एंड थाइनीन, एडिनीन और थाइमीन होते हैं, वो दो hydrogen bond द्वारा, तथा गलाइनीन और साइटोसीन होते हैं वो तीन हाइटोजन वांड द्वारा जुड़े होते हैं यह बहुत मैं पॉइंट्स है यहां नोट्स करने का आपका कि जो एडिनीन और थाइमीन होते हैं 80 होता है जो 80 हमने सूत लगा दा 80 वो क्या होता है वो हमारे होता है धड्रोज…. दो ह kickingpod हुटचे हुए ठीक है और जो हमारी ग्राइनीन और साइडीन होता है जेसे हम cg कहते हैं वो हमारे 3 आईड्रोजन बॉर्ण दोरा जोरा तो यहां से लेकर यहां तक की जो लेंट होती है तो आपको दिख रही है उसके बाद कहा रहा है इमेज भी आपको वना क्या नहीं है उसके बाद कहा रहा है कुंडरिकार सरचना एक मूझ को चुक्र होता है यहां से लेकर यहां तक कि दूरी होती है यहां से लेकर एक एंगल बनाता है और क्या होता है यहां देखिए आपको देख सकते हैं कि चित्र में आपको नीचे दे रखा है जो देखिए आप बात कर लेते हैं जो DNA होता है DNA A form DNA ठीक है एक होता है A form DNA C form DNA और Z DNA आपने Z DNA तो सुनोगा लेकिन A form DNA बो नहीं मिल देखा होगा नहीं अपने B form देखा होगा ना C form तो मैं आपको यहां कुछ बताने वाला हो देखिए जो A form DNA होता है में 11 चारक होता है यहाद रखना B form DNA में होता है उसमें 12 चारक होता है यहाद रखना इस बात को लाहता है जो समाननता कोश्काएं होती है उसमें B form DNA पाया जाता है समानता कोश्का होती है ज्यादा कर उसमें B form DNA पाय mobile जाता है ठीक है जाल आप अपने फंब देने पढ़ा होगा ना भी फंब आपको सी टेकаю नहीं पढ़ा होगा लेकिन इससलिए मैं यहां clear करा देता हूं तो इसके बाद में आपको देखिए आपको आपको इमेज बना की आनि आपको सू कर रहा हूं तो, IMAG बना रही है और यहां आपका तुम मैं सेंट्रल एक यहां लिख देना है और इस इमेन एक क्या लिखना है अब बात आते है कि RNA के बारे में यार जब हम देखिए nucleic acid को हमने दो भागों माटा था एक DNA में माटा था और एक बाटा था RNA में DNA तो हमने concept कर लिया RNA को अब देख लेता है RNA क्या कह रहा है देखिए RNA बहुत important रहेगा और यह आपके लिए यह देखिए अलग-अलग से भी पूसकता है ठीक लेकिन nucleic acid के question आए तो भी आपको यह लिखना है तो यहां कह रहा है कि जो RNA होता है वो राइबो जो आपका राइबो राइबोटाइड होता है राइबोटाइड का बहुलक होता है किसका होता है राइबोटाइड का बहुलक होता है इसमें जो होता है राइबो nucleic acid भी कहा जाता है इसे कैसे कहते है राइबो nucleic acid भी कहते है इसे कैसे RNA को अब कहा रहा है जो राइबोट का बहुलक होता है उसके बाद कहा रहा है कि इसमें चारक जो प्यूरीन होता है वो एडिनीन और गलाइनीन होता है लेकिन जो पेरिमीडीन होता है उसमें साइटोसीन और यूरोसिल होता है मतलब कि जो थाइमीन के जगेपे क्या हो जाता है यूरोसिल हो जाता है ठीक है थाइमीन के जगेप क्या हो जाता है यूरोसि तो क्या बदला केवल यह चीज बदल ली है आपको जो डियानों हो वहां टी कर देनी है जहां आरेनों वहां यू कर देना है बाकी सेम डू सेम इस सूत्र को या दख लेज़े आपको सिंपली कभी डाउट नहीं होगा कि एडेनीन में कितने एडेनीन कितने कौन मलब किसमें क कि संपली ड क्या कितने हिस्ट को यहां देंगें बात कर लेए मweg आरेने कितने पिरकार के होता है यह भी जानना बहुत जरूरी है तो आ आरेने होतीय दो दोबिरगार के कोई बंदाए two पिरगार नहीं कहते हैं अब देखिए जो non genetic RNA होता है non genetic RNA होता है वो होते हैं हमारे तीन प्रकार के non genetic RNA होते हैं तीन प्रकार के कौन-कौन से अब मनुव जेक genetic RNA एक प्रकार को बस इसके कोई और लेकिन non genetic RNA होता है तीन प्रकार कौन-कौन से एक होता है RRNA, TRN और MRN, अब देखिए हुझे संदेज बहक RNA कहते हैं, ट्रांसफर RNA कहते हैं, और राइवोसोमल RNA कहते हैं, ठीक है, समझ में आ रहा है न, यह clear होता है, अब देखिए यहां, कुछ यह देखिए, यहां कह रहा है कि RRNA क्या होता है, RRNA क्या होता है, यह राइवोसोम बार केंदरका में पाय जाता है, देखिए, यह राइवोसोम और केंदरका में पाय जाता है, यह कुल RNA का 80% होता है, कितना होता है, जो RRNA होता है, जिसे हम राइवोसोमल RNA कहते हैं, राइवोसोमल केंदरक में, निर्वान में भाग लेता है यह DNA का सूचम भाग से बनता है अब उसके बाद में नेक्स्ट पॉइंट आता है हमारा यह वाला आपने देखा होगा कि TRN जोसे हम transfer RNA कहते हैं transfer RNA होता है इसके बारे में देख लेता है एक नज़र देखिए यह कहा रहा है कि इससे सो देखिए जो soluval RNA कहते हैं मतलब कि sRNA भी कहते हैं soluval या transfer RNA कुछ भी कह सकते है sRNA आए तो भी आपको TRN की बारे करने है क्योंकि sRNA कभी कभी पुछ लेता है examar तो आपको confirm हो जाते है तो यहां क्या करना है यह क्या होता है यह RNA का 15% भाग होता है क्या transfer RNA जोसे TRN या sRNA कहते है यह कह रहा है 75-90 nucleoctide का बना होता है मतलब कि 75-90 nucleoctide का बना होता है यह amino amino की MRN राइबोसोम के पास लिए जाता है मतलब जो MRN है ततह राइबोसोम के पास लिए जाता है nuclear Vedum Inc Mes डीने के अनूलेक जिसे हम ट्रांस्क्रिक्शन कहते हैं ठीक है तो यहां कह रहा है देखिए यहां बोल रहा है ट्रांस्क्रिप्शन ठीक है देखिए ट्रांस्क्रिप्शन लिखा है यहां देखिए अनुलेखन की बात कर रहा है अनुलेखन दोवारे तो प्रोटीन संसेशन को जो कोड़िद करता है यहां कहा जा रहा है कि जो DNA के DNA के सबी वागू मनता है तो I hope हमारी वीडियो आपको पशंद आई होगी तो यार आप लाइक कर दीजे इस वीडियो को ताकि आपको यहां से कोशन भी बाहर एक्शली नमबर बाहर नहीं जाएंगे तो यार ऐसे अपलेट वीडियो को आपको सब्सक्राइब और यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करके एक दवा देना है बैल के अइकन को ठीक है तो आई होगी वीडियो पसंद आई तो लाइक और शेयर थैंक यू